Hello friends, welcome to Radha Kitchen Tadka. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Cold coffee बनाने की रेसिपी। घर पर बनाएंगे ऐसी झागदार Cold coffee जिसे आप एक बार बनाएंगे तो आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ लिया है आधा चम्मच लिया है कॉफ़ी पाउडर। आधा चम्मच डाल दिया है कॉफ़ी पाउडर। ये चम्मच टेबल स्पून है, काफ़ी बड़ा चम्मच है ये, इसलिए मैंने आधा चम्मच ही डाला है कॉफ़ी पाउडर। और एक चम्मच इसके लिए डाला है चीनी और एक चम्मच डाल दिया है गर्म पानी। गर्म पानी इसलिए डाला है ताकि चीनी अच्छी तरह से मिल जाए कॉफ़ी के अंदर। अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि ये चीनी मिल जाए, मेल्ट हो जाए। अभी लिया है मैंने यहाँ ब्लेंडर जार, मिक्सी का जार जो बड़ा वाला होता है वही लिया है। और इसके अंदर डालेंगे हम एक गिलास दूध। दूध आपको बिल्कुल ठंडा लेना है। मैंने दो घंटे के लिए फ्रीजर के अंदर रख दिया था। थोड़े से आइस के क्रिस्टल भी जम गए थे इसके अंदर। ऐसा दूध आपको लेना है। यही सीक्रेट है इस रेसिपी का। जितना आपका ठंडा दूध होगा उतनी ही झागदार कॉफ़ी बनकर तैयार होगी। और यहाँ मैंने डाल दिया एक चम्मच मिल्क पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपका दूध अच्छा गाढ़ा है तो आप मिल्क पाउडर स्किप भी कर सकते हैं। अभी इसके अंदर डालेंगे आइस क्यूब्स। दो आइस क्यूब्स डाल दिए हैं मैंने। और अभी इसके अंदर जो हमने कॉफ़ी और चीनी मिला कर रखी थी उसे डाल देंगे। ये भी ठंडा हो चुका है, गरम-गरम आपको बिल्कुल नहीं डालना है, इसे ठंडा होने के बाद ही डालना है। और ये देखिए इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है मैंने। कितनी झागदार कॉफ़ी बनकर तैयार हुई है। और अभी इसे सर्व कर लेते हैं गिलास के अंदर। यहाँ मैंने चॉकलेट सिरप ली है हर्शीज़ की और इसे लगा देंगे चारों तरफ गिलास के अच्छा सा डिजाइन बनाने के लिए। बहुत ही अच्छी लगती है ऐसे झागदार कॉफ़ी बनाते हैं घर पर और उसे सर्व करते हैं कुछ अलग तरीके से, जैसे कैफ़े के अंदर आपको मिलती है बिल्कुल उसी तरह से इसे सर्व करेंगे। और धीरे-धीरे डालेंगे ताकि झाग और ज़्यादा बने कॉफ़ी के अंदर। और ये झागदार कॉफ़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कितने झाग आए हुए हैं। देखिए काफ़ी झाग आए हैं कॉफ़ी के अंदर। I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दे। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए। और यहाँ मैंने चॉकलेट सिरप से इसे गार्निश कर दिया है। और ये Cold coffee बनकर बिल्कुल तैयार। I hope video बहुत पसंद आ रही होगी। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।